हमारे मित्र और बिहार के एक्स डेपुटेस सीम आर्जेडी के नेता तेजेस्वी आदोजी को मैं आमंत्रित करता हूं आज के इस सभा में उपस्तित आदने रहूल गांदी जी, मलिका अर्जुन खर्गे जी, शराद पवार सहाब जी, उद्दब ठाकरे सहाब जी, प्रियंका गांदी जी, फारुक अब्दुल्ला जी, माने अंबेतकर सहाब जी, महागरवंधन के इंडिया अलाइंस के सभी नेता गन, सभी कारिकरता गन, सभी पददिकारी गन, मुंबई और महराज से आए हुए, सभी हमारे बुज़र्ग अभिवावकों का पैर चूकर के प्रणाम करते हैं, माताएं बहनों को नवश्कार करते हैं, और अपने नौजवान युवा साथियों को यहीं से गले लगा करके लेका काम करते हैं, देखिए, आज मुंबई में अन्तिम दिन भारत जोरो यात्रा कर रहा है, और सबसे पहले हम राहुल गांदी जी को दिल से धन्यवाद देते हैं, कि पूरे देश में नोने यात्रा किया, चाहे कश्मीर से कन्या कुमारी हो, या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्थी स्टेट से लेकर के, हर जगर राहुल जी ने यात्रा की है, और एक पैगांब एक शंदेश देने का काम किया है, जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है, प्रसांगिक है, आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है, जहां टकरार की बात की जा रही है, जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है, जहां देश के सन्वधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है, अस्थाई सरकारों को, चुनुईवी सरकारों को, लोक तंतर में मद्दान जो आप लोगों ने किया, वैसी सरकारों को खरीदा जा रहा है, एडी सी बियाए के जरिये ड़ा करके तोड़ा जा रहा है, गिराया जा रहा है, जहां सच नहीं केवल जूट का प्रपगेंडा चलाया जा रहा है, सन्विधान लोक तंतर पे खत्रा है, वहाँ आदर ने राहूल गांदी जी ने, सभी लोगों को जोडने के लिए देश के लोक तंतर को बचाने के लिए, देश के सन्विधान को बचाने के लिए, अमन, चैन, भाईचारा कायम करने के लिए, नफरत को हराने के लिए, इन्होंने जो भारत जोरो यातरा किया है, इसके लिए हम दिल से धन्यवाद इनको देना चाहते हैं, कॉंग्रेस पार्टी को देना चाहते हैं, और यहां बैठे हुए सभी महागडबंदन और इंडिया अलाइंस के जो भी हमारे नेता हैं उनको भी हम धन्यवाद देते हैं कि इस दौर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो डराया जा रहा हो लोगों को लालच दिया जा रहा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोकतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिटी डाइवर्सिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठूए हैं कोई मोदी जी को हराने के लिए नहीं उस सोच को हराने के लिए जो देश को बाठना चाहती हैं उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से अश्या जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचार धारा के लोगों से लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जिनोंने हमेशा से जिनका अज़ादी में कोई योगदान न रहा हो जो तिरंगा न फेडाए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बरे देश भक्त हैं अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है महंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुंदर के अंदर चले जाएंगे कार्पेट बिछा करके बैठ रहेंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भायों का आई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहूल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंदरा पंदरा लाग का तब ये गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनरजी ड्रिंक पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन सहलाब दे करके फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनरजी ड्रिंक पीना पड़ेगा अरे डरने वाले लोग नहीं हैं हम लोग लडने वाले हैं अपने लिए नहीं आप के लिए लडने आए आए हैं आपके लड़ाई लड़नी है है इसलिए हम यह पैगाम लेकर क्या है लालू जी का डॉक्टर के सला पे ज्यादा घूम्डे से मना किया गया है लेकिन लालू जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इन से लड़ते लड़ते लेकिन वो डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट्र में खास और पे बंबई में प्राहुल जी ने निमंतरन दिया और हम लोग यहां आए हैं और यहां बिहार की लोग भी काफी बड़ करते हैं हम रवा लोग इनके भी कहतनी बच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके पड़ोज देता है इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के मोधी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथी साथ वो जूट बोलने के फैक्ट कि दीटर भी है होलचे भी है और डिस्ट्रिब्भी भी है कि यह उनका काम है हम लोग सक्ये लोग है और सक्चे लोगों को कितना भी डराओगे डरते नहीं साज को आज क्या उसल artists लिंके गीदर भबकी से हम लोग डर्ने वाले आप बता हब लोग डरोंगे लड़ाई लड़ोगे की नहीं लड़ोगे साथ दीजेगा ना सबका हम तो कहना चाहते राहूल गांदी जी जो यात्रा कियें ये भो सकता है पहला चरण हो लेकिन यात्रा तो हमेशा हम लोगों को करना पड़ेगा चाहे सत्ता में आए या ना आए हमको जनता के बीच उनके सुक का दुखधर का बागिदार बढ़ना पड़ेगा हमेशा जनता के बीच रहना होगा क्योंकि इन लोगों ने इतना नफरत फेलाया है इतना नफरत फेलाया है कि आज सोचना पड़ेगा कि इस भे दबाव नफरत को मिटाने में कितने साल लगेंगे इसके लिए हमको हमेशा सब लोगों के बीच जनता के बीच रहना होगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो दुकान खोला है मुहबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जन्डा भुलंग करने का काम कीजेगा आज यहां शरत पवार जी भी है उद्दव जी भी है आपको पता है ऑपरेशन लोटस हो रहा था यहां विधायकों को खरीदा जा रहा था दराया जा रहा था यहां एक बात बता देते हैं आज महराष्टा सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर नहीं है सब डीलर है शरत जी के नाम पे नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे राहुल गांधी जी के नाम पे वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे सिफ सेना उद्धव जी के नाम पे वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे ये लोग केवल डीलिंग करते हैं इसलिए वहां कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे लोग गए गए अच्छा हुआ चले गए उससे कोई फड़क पढ़ने वाला नहीं है हमको कि तरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारभा बनाने का होसला रखते हैं उसलिए हम सब लोग यही आए क्योंकि जंता आप सब लोग हमारे मालिक हैं और आप लोगों का शिर कि बड़ा सुनते हैं मोदी जी बार बार कहते हैं बार बार कहते हैं कि मोदी जी की गारेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गारेंटी है हम मोदी जी को चैलेंज करते हैं मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गारेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गारेंटी दे के दिखा दो पहले कि वो फिर से पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं तो हम लोग चलो बिहार में चाचा जी गए तो गए हमारी शुब कामना है बड़े है अभी वाबक है लेकिन आहां वहां जो अवाम का ताकत मिल रहा है रावल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा है वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोचती हो सर्वे वाले कुछ भी दिखाते हो गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाच शौकाने वाला रिज़र्ट हम लाकर के देने का काम करेंगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जूठ हो जाएए एक जूठ हो करके लडाई लड़िए यह मोदी जी क्या बोलते हैं दो करोर हम मोदी जी को चैलेंज करके बोलते हैं सत्रा महीने के वल डिप टीशीयम बिहार के रहें पांच लाक लोगों को सरकारी नौकरी दिया मोदी जी अपने दस साल में भी पां सब चीज प्राइविटाइज कर दिया गया, खतम कर दिया गया, आरबी में उता था किया आप सब लोग जानते हैं, इसको सारगा चीज कर दिया गया, तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहे, ज़ादा सबें हम नहीं लेंगे, सभी गर्मान देख्तियों को हमारे अबिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आप लोगों के समक्ष रखेंगे लेकिन आप सब लोग एक नारा लगाईएगा हम बोलेंगे भात्पा भगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भात्पा भगाओ भात्पा भगाओ भात्पा भगा C'in Cem Araçlı